हेलो दोस्तों, Devotion Institute में आप सभी का स्वागत है। geometry का हमारा अगला सातवां सेशन, हर सेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अच्छे से सीखना चाहते हो तो पहले आप छह सेशंस देखिए, कॉन्टिन्यूटी में देखिए। शुरू के कुछ सेशंस में मैंने आपको इसके फंडामेंटल्स बताए, बिल्कुल पॉइंट से लेकर लाइन से लेकर लाइन सेगमेंट से लेकर एंगल को लेकर और सारी बातें जितनी भी बेसिक्स बनती हैं जो जो काम आएंगी। उसके बाद में मैंने आपको चार सेंटर्स के बारे में डिस्कशन शुरू किया जिसमें मेजर काम हम कर चुके हैं। इन सेंटर की सारी बातें हो चुकी हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस भी किए हम लोगों ने। circumcentre ऑलमोस्ट खत्म होने में और सेंट्रोइड और ऑर्थो सेंटर की बात करेंगे। आज मैं जो पहले आपसे बात कर रहा हूं वो circumcentre की एक पोजीशनिंग का काम रह गया था, केवल केवल पोजीशनिंग का कि वो कौन से triangle में कहां उसकी पोजीशन होती है। इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एक तो इक्विलेटरल triangle. क्यों इंपॉर्टेंट है? मैंने आपको कहा था equilateral triangle is the only triangle in which all the four centers meet at the same point, in center और the circumcenter और the ortho centre और the centroid, चारों की चारों एक ही जगह पर मिलते हैं। तो इसमें पोजीशनिंग को लेकर सबसे इंपॉर्टेंट बनता है अगर मेरी नजर में तो वो इक्विलेटरल triangle बनता है। उसके बाद में circumcentre को लेकर बात होती है तो राइट एंगल triangle बहुत ज्यादा है। राइट एंगल triangle को लेकर अनेकों अनेकों बार सवाल पूछे गए। आज के सेशन में मैंने भी कुछ क्वेश्चंस ऐसे ले रखे हैं जहां पर प्रश्नों में बहुत बारीकी से चीजें पूछी गई, ज्यादातर मेंस के क्वेश्चंस के अंदर। जरा ध्यान दीजिएगा। तो अपन थोड़ा सा पोजीशनिंग देख लेते हैं एक बार, किसकी बताइए? circumcentre की। अच्छा, circumcentre के बारे में जो मेरी बातचीत हुई मैं उसे रिपीट नहीं करना चाहता, कल का सेशन देख लीजिए, सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। मैंने आपको सिर्फ एक लाइन से अपन आगे बढ़ते हैं कि जितनी भी तीनों साइड्स हैं, क्योंकि तीनों angles के बाइसेक्टर मिलाता हूं मैं तो इन सेंटर बनाते हैं हम, और तीनों साइड्स के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, बाइसेक्टर मतलब साइड्स को दो भागों में बांटना और परपेंडिकुलर मतलब साइड पर 90 डिग्री भी बनाना, ये तीनों जहां मिलते हैं उसे ही हम क्या कहते हैं? circumcentre कहते हैं। मैंने आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात की थी, मैं रिपीट करता हूं क्योंकि एग्जाम में भी ये बहुत रिपीटेटिवली पूछी जाती है। तीनों साइड से बराबर दूरी पर जो है वो इन सेंटर है, जबकि वर्टेक्स से तीनों वर्टेक्सेस से अगर बराबर दूरी पर है, तीनों वर्टेक्सेस से बराबर दूरी पर है तो वो circumcentre है। मैं बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स देख रहा हूं, एक बात कर लेता हूं एक मिनट में। बहुत सारे बच्चे रीजनिंग की क्लासेस की डिमांड भी कर रहे हैं। आप सभी मेरे परिवार के सदस्य हैं। मैं 30 सेकंड्स में मेरी बात खत्म कर देता हूं। मैंने आपको पहले भी ये जेंटलमैन प्रॉमिस किया है कि हम अति शीघ्र रीजनिंग की क्लासेस शुरू करेंगे, कोई डाउट नहीं है। मैं खुद भी चाहता हूं, लेकिन मेरे कुछ पर्सनल रीजंस और कुछ पर्सनल मतलब कुछ फैमिली चीजें, कुछ थोड़ा सा ट्रबल है, आप समझने की कोशिश कीजिए। मेनली कुछ हेल्थ इश्यूज हैं, इस वजह से मैं बहुत ज्यादा समय देने की स्थिति में अभी नहीं हूं क्लासेस के लिए, लेकिन मैं कोशिश करूंगा। इस तरह के आप कमेंट्स मत कीजिएगा, लेकिन मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूं आने वाले नेक्स्ट वीक के अंदर, यानी कि अगर बात करें आज वेडनेसडे है तो नेक्स्ट वीक के अंदर मैं आपको डेट्स अनाउंस कर दूंगा कि रीजनिंग की क्लासेस कब से अपन शुरू करेंगे और एट द अर्लीस्ट करेंगे। और रीजनिंग की क्लासेस भी अपन ऐसे ही करेंगे कि आप ये मान के चलेगा एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आने वाला। मैं कभी भी हवा में बात नहीं करता, आप पुराने सारे सेशंस देख लीजिए। आपके एडवांस में भी मैंने जो trigonometry में कराया, हाइट एंड डिस्टेंस में कराया, Arithmetic में अलग बैचेस में करवाया, रीजनिंग में भी तब तक जब तक मैं शुरू करूं आप लोग क्या कर सकते हैं, मैंने एनटीपीसी का बैच का जो करीब 80 के आसपास क्लासेस ली है रीजनिंग की, करीब करीब पिछहत्तर अस्सी क्लासेस, वो अभी सारी अवेलेबल हैं, कुछ भी डिलीट नहीं किया है, आप उनको भी देख सकते हैं तब तक जब तक रीजनिंग की क्लासेस शुरू नहीं होती, उससे भी हमको फायदा मिलेगा और अपन अति शीघ्र शुरू करेंगे। चलिए जरा बोर्ड पर ध्यान दीजिएगा। अगर मैं आपसे बात करूं, अटेंशन देंगे सारे के सारे बच्चे। अगर हम बात करें, ये तीनों साइड्स हैं, ये तीनों वर्टेक्सेस हैं एबीसी, इन तीनों साइड्स के जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हैं वो जहां मिलते हैं उसे हम circumcentre कहते हैं। अभी मैं सिर्फ आपसे बात करूंगा इसकी आखिरी बात, इनमें अलग अलग ट्रायंगल्स में, अलग अलग ट्रायंगल्स में circumcentre की पोजीशनिंग क्या होती है। तो सबसे पहला मैं बात करता हूं आपसे, अपन डिग्री वाइज चलते हैं, तो सबसे छोटा क्या रहता है, अक्यूट एंगल triangle. सबसे छोटा जो है उसको अपन सबसे पहले लेते हैं, अक्यूट एंगल triangle. अगर मैं बात करूं यानी कि न्यून कोण की बात कर रहे हैं, न्यून कोण का मतलब क्या है, जिसके तीनों जो angles है वो 90 डिग्री से कम होंगे। अगर एक भी 90 डिग्री का हो गया तो तो राइट एंगल बन जाएगा, समझ पा रहे हैं आप। और अगर एक 90 से ऊपर चला गया तो ऑब्ट्यूस एंगल बन जाएगा, और तीनों बराबर हैं तो इक्विलेटरल बन जाएंगे। चलिए जरा ध्यान दीजिएगा, अगर मैं यहां बात करूं, अटेंशन दीजिएगा, आपको ध्यान है मैंने आपसे कहा था कि जो इन सेंटर है वो हमेशा अंदर बनता है, इन सेंटर हमेशा अंदर बनता है, लेकिन circumcentre के लिए हमने बात की कि वो बाहर भी बनता है और बिल्कुल लाइन पर भी बनता है। अभी मैं आपको बताऊंगा राइट एंगल triangle में, क्योंकि इसके डिफरेंट डिफरेंट केसेस हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। अगर मैं यहां बात करूं एक्यूट एंगल triangle, तो ये पहला है जिसकी पोजीशनिंग देखना, ये क्लियर कट है, कहां बनेगा भाई ये, इनसाइड द triangle. इसमें ये हमेशा कहां बनेगा बताइए, इनसाइड द triangle.
इसमें कोई डाउट नहीं है कि अक्यूट एंगल triangle में circumcentre अंदर बनेगा। अगर मैं यहां बात करूं तो देखिए ध्यान दीजिएगा, ये क्या है, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है किसका, बीसी का। ये क्या है, ये भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है किसका बताइए, एसी का। और ये क्या है बताइए, ये भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है किसका बताइए, एबी का। ये तीनों जहां मिल रहे हैं यही क्या है बताइए, आपका circumcentre है। और अगर अक्यूट एंगल triangle है तो निश्चित रूप से ये जो आपका circumcentre बनेगा वो अंदर ही बनेगा। और आप जानते हैं बहुत अच्छे से, ये तो मैंने आपसे बात की है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की, लेकिन अगर मैं इससे वर्टेक्सेस को मिलाने की बात करूंगा तो ये क्या होगी इसकी सरकम रेडियस, ये क्या होगी बताइए इसकी सरकम रेडियस, इसे बोलते हैं अपन सरकम रेडियस। तो ये पहला केस खत्म करते हैं अपन, इतनी बात करेंगे। दूसरी बात, दूसरी बात सबसे इंपॉर्टेंट, दूसरी और तीसरी दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होंगी, और चौथी भी ऐसे ही है। चौथी में खास बात नहीं ऑब्ट्यूस में, लेकिन राइट एंगल में कहां बनता है और इक्विलेटरल में कहां बनता है, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अपन राइट एंगल की बात करेंगे। राइट एंगल triangle की अगर मैं बात करूं तो यहां पर राइट एंगल triangle के अंदर इसकी पोजीशनिंग को लेकर के बहुत जरूरी बातचीत है। थोड़ी सी circle की भी आपको जानकारी होनी चाहिए, हालांकि मैंने शुरू नहीं किया circle, पर थोड़ी बात इसमें तो करनी पड़ेगी। जरा बोर्ड पे देखिएगा सारे के सारे स्टूडेंट्स, अगर आप में से कुछ लोग रटने का प्रयास करते हैं तो जीवन में कभी भी मत कीजिएगा, रटने का कोई फायदा ही नहीं, रटने वाले हमेशा मात खाते हैं। ए बी सी, क्या ये राइट एंगल बन रहा है? बिल्कुल बन रहा है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, एक बार आप सिंगल तरीके से, सिंपल तरीके से, सिंपल तरीके से क्या कीजिए, आप इसके तीनों साइड्स, आप इसकी तीनों साइड्स का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कर दीजिए, और वो जहां मिलेगा वही तो circumcentre होगा कायदे से। और ध्यान से सुनेगा, राइट एंगल triangle में बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं, मैं आज कुछ क्वेश्चंस भी लेने वाला हूं इनकी पोजीशनिंग कराने के बाद। इधर देखो, अगर मैं इस साइड बीसी की बात करता हूं, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाता हूं तो जरा ध्यान दीजिएगा, इसका परपेंडिकुलर मतलब बिल्कुल बीसी को दो बराबर भागों में बांटना है, और बराबर भागों में बांटना है और 90 डिग्री बनाना है। तो कुछ इस तरह से बनाने की बात करते हैं। मेरे से बनने में थोड़ा कम ज्यादा हो सकता है, लेकिन आप मेरी भावनाएं समझ पा रहे हैं कि मैंने बीसी को दो बराबर भागों में बांटने का प्रयास किया है। इसी तरह से अगर मैं एबी को बांटने की कोशिश करता हूं तो जरा देखिएगा, यहां पर मैंने इस जगह इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया है, और इसी तरह से मैंने एसी को भी बांटने का प्रयास किया है। और ये जो पॉइंट यहां दिख रहा है आपको, ये जो दिख रहा है, यही, यही जो आपको दिख रहा है वो क्या है बताइए, circumcentre है। क्या है बताइए, circumcentre है। तो कुछ विशेष और विशेष बातें वो ध्यान रखने की है। वो क्या, आप देखिए राइट एंगल triangle पर पहली बात मैं लिख नहीं रहा, मैं बोलता हूं ना, आप लिख लीजिएगा।
पहली बात हमेशा याद रखिएगा, राइट एंगल triangle के मामले में circumcentre हमेशा कहां मिलेगा आपको? हाइपोटेनियस पर मिलेगा। हमेशा आपको कहां मिलेगा बताइए? हाइपोटेनियस पर मिलेगा, ऑलवेज इस triangle के हाइपोटेनियस पर मिलेगा। दूसरी चीज, दूसरी चीज जरा ढंग से समझिएगा, ये जो हाइपोटेनियस पर मिलेगा ये हमेशा अगर हम देखें, देखो ध्यान से सुनना मैं जो कहना चाहता हूं, ये circumcentre मिल गया, बिल्कुल ठीक बात है। जब मैंने आपसे इन सेंटर की बात की थी तो क्या कहा था कि जो इन सेंटर है, इन सेंटर से अगर हम साइड को मिलाते हैं, इन सेंटर से अगर हम साइड को मिलाते हैं तो हमें इन रेडियस मिलती है। यह हमारी बात हुई थी। circumcentre में मैंने क्या बात की आपसे कि जो circumcentre है उसको अगर मैं वर्टेक्स से मिलाता हूं तो मुझे सरकम रेडियस मिलती है, मिलती मिलती है। सरकम रेडियस का मतलब है मैं, मैं circle बाहर बनाऊंगा। अब जरा ध्यान दीजिएगा सारे के सारे बच्चे, ये circumcentre है, ये मैंने अभी आपको कहा, मैं थोड़ी देर में आपको ये प्रूफ करके भी दिखाने वाला हूं, लेकिन एक बार थोड़ा सा एक चीज समझ लें उसके बाद देखो, इस circumcentre से मैं तीनों वर्टेक्स मिलाना चाहता हूं, मैं इस circumcentre से तीनों वर्टेक्स मिलाना चाहता हूं। एक बार मैं इधर ले आता हूं इसको दोबारा से, क्योंकि यहां पर क्या है, मैंने यहां पर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर दिखाया, अब मैं वो नहीं दिखा रहा, सीधा मैं लिख रहा हूं ए बी और सी, और मैं यहां सीधा इस जगह पर, ये ध्यान दीजिएगा, मैंने सीधा ये वो पॉइंट बना दिया, ये वो पॉइंट बना दिया जो मैंने क्या बनाया, circumcentre बनाया, ये मैंने बना दिया। अब कैसे बनाया वो तो इधर देखो ना, ये इसमें दिख रहा है। अब मेरी बात सुनो, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को छोड़ो, वो लीव it. अब आप यहां मेरे से बात कीजिए, अगर इस circumcentre से तीनों वर्टेक्स मिलाऊं तो तीनों वर्टेक्स को मिलाने वाली जो डिस्टेंस है वो सरकम रेडियस होनी चाहिए। तो जरा देखिए, ध्यान से सुनिएगा, ये ओ ए, क्या ये circumcentre जो ओ है इससे ए को मिला रहा हूं तो ए वर्टेक्स तो मिल रहा है, तो ये वाली जो दूरी है वो क्या होनी चाहिए, सरकम रेडियस। इस circumcentre से, circumcentre ही तो है ये, circumcentre से अगर मैं यहां मिलाता हूं तो आप मुझे बताइए क्या ये दूरी सरकम रेडियस नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए। क्या एक ही triangle में, अरे भाई circle बनेगा तभी तो सरकम रेडियस होगी, तो circle तो मैं भी बनाता हूं, लेकिन मुझे एक बात बताइए, क्या एक circle की दो रेडियस हो सकती है? कभी नहीं हो सकती। इसका मतलब ये और ये दूरी दोनों बराबर होनी चाहिए। अच्छा, इस सरकम circle, circumcentre से मैंने वर्टेक्स ए को मिलाया, इस circumcentre से मैंने वर्टेक्स सी को भी मिलाया, क्या मैं इस circumcentre से वर्टेक्स बी को मिला सकता हूं? बिल्कुल मिलाना ही पड़ेगा ना भाई, मिलाना पड़ेगा। और ये क्या कहलाएगी बताइए? ये भी तो ये भी तो क्या है, सरकम रेडियस ही है। तो ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर, अटेंशन दीजिएगा। यहां पर अगर मैं आपसे एक सूत्र की बात करूं, अगर आपसे एक सूत्र की बात करूं तो आपको ध्यान है, मैंने कल ही आपको कहा था ए अपॉन साइन ए बराबर बी अपॉन साइन बी बराबर सी अपॉन साइन सी। आपको ऐसी बातचीत हुई थी हमारी। और ये ए अपॉन साइन ए कल मैंने सिखाया था, आप कल का सेशन देख लीजिएगा। बी अपॉन साइन बी और कैसे आता है ये प्रूफ करके भी बताया था, बराबर टू आर होता है। क्या ये हमारी बातचीत हुई थी या नहीं हुई थी मुझे बताइए। अगर आपको कोई भी एक साइड पता है, अगर आपको कोई भी एक साइड पता है और उस साइड के सामने वाला एंगल पता है, अगर कोई भी एक साइड पता है और उसके सामने वाला एंगल पता है तो आप सरकम रेडियस निकाल सकते हैं इसके माध्यम से। इधर देखो, मुझे टू आर नहीं चाहिए, मुझे आर चाहिए। एक बार इधर आइएगा जरा ध्यान से, एक बात बताइए मुझे, मुझे इनमें से एंगल कौन सा पता है मुझे ये बताइए। मुझे एंगल क्या सी पता है? नहीं तो। मुझे एंगल ए पता है? बिल्कुल नहीं पता। मुझे एंगल बी पता है, क्योंकि मुझे एक साइड पता होनी चाहिए और उस साइड के सामने वाला एंगल भी पता होना चाहिए, तब जाकर मैं इसका इस्तेमाल कर सकता हूं। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, फायदा अच्छे से लेने के लिए निरंतरता का ध्यान रखें, कॉन्टिन्यूटी का ध्यान रखें। जो स्टूडेंट्स नए हैं इसी सेशन से शुरू कर रहे हैं तो वो पुराने सेशंस पहले देखें, और अगर वो ना देखें तो इसको भी ना देखें, यानी कि या तो सारा करें या सारा ना करें, तभी आपको फायदा मिलेगा। ये सब बातें मैं आपको कल परसों में सिखा चुका हूं। अब जरा ध्यान दीजिए, लेकिन ये नई बातें हैं, बट इसमें ये जो यूज हो रहा है वो मैं बता चुका हूं। एक बात बताइए, अगर मैं सिर्फ आर की बात करता हूं, इधर मैं जो बात कर रहा था उस पर ध्यान दीजिएगा, ये मेरे को एंगल पता है तो ये एंगल पता है तो फिर मैं इस साइड की बात कर सकता हूं, क्योंकि मुझे एक साइड चाहिए और ये साइड क्या है बताइए, ये हाइपोटेनियस है, ये साइड क्या है हाइपोटेनियस है, ये लेनी पड़ रही है मेरे को, क्योंकि मेरे को जो साइड है उसके सामने वाला क्या है बताइए, एंगल पता है। अगर मेरे को ऐसा कुछ है तो जरा देखिएगा मैं क्या कर सकता हूं, अटेंशन दीजिएगा। अगर मैं इस रेडियस की बात करता हूं, सिर्फ आर, सिर्फ आर की बात करता हूं तो मैं क्या करूंगा बताइए, A upon two sine A, A upon two sine A, बताइए होगा कि नहीं होगा, क्योंकि ये टू को मैं इधर ले आऊंगा। मुझे एक बात बताइए, ये ए कब यूज करते हैं जब साइड ए पता हो, बी कब यूज करते हैं जब साइड बी पता हो, सी कब यूज करते हैं जब साइड सी पता हो। तो यहां पर मुझे क्या पता है मुझे बताइए। अरे आप साइड का नाम क्यों रखते हैं, इसको एच बोलो ना, क्योंकि अपन हाइपोटेनियस के संदर्भ में ही सीखना चाहते हैं इस बात को कि हाइपोटेनियस का आधा होता है, यही सीखना चाहते हैं। तो अपन इस साइड को क्या मान लेते हैं, एच मान लेते हैं। तो इस ए की जगह मैं एच रख सकता हूं, क्या रख सकता हूं, एच हाइपोटेनियस, ये एक साइड हो गई, और टू साइन, साइन ए कितना है सामने, इसके सामने वाला एंगल 90 डिग्री, तो ये सामने वाला हो गया 90 डिग्री। trigonometry में खत्म ही करा चुका हूं। साइन 90 कितना होता है, 1 होता है। साइन 90 कितना होता है, 1 होता है। तो 1 का मतलब है इस 1 को खत्म करो, क्योंकि 2 को 1 से मल्टीप्लाई करोगे तो 2 ही आने वाला है। यानी कि सरकम रेडियस यह साबित होती है कि हाइपोटेनियस का, हाइपोटेनियस का क्या होती है बताइए, आधा होती है। सरकम रेडियस हाइपोटेनियस का क्या होती है, आधा होती है। यानी कि ध्यान से मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, यहां पर ए और जो सी है इस हाइपोटेनियस के बिल्कुल मिडिल पॉइंट में, बिल्कुल मिडिल पॉइंट में आपको क्या मिलेगा बताइए, सरकम रेडियस, circumcentre मिलेगा। क्या मिलेगा, circumcentre मिलेगा। तो ये circumcentre यहां मिलेगा और बिल्कुल मिड में मिलेगा, तो ये दोनों बराबर बराबर होगा। यानी कि ये जो सरकम रेडियस है ये हमेशा हाइपोटेनियस का क्या होती है बताइए, आधा होती है। एक बहुत ही जरूरी बात बताना होगा क्योंकि उससे अपन को थोड़ी और क्लैरिटी आएगी आपको, जरा बोर्ड पे देखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इतना जोर भी दे रहा हूं, क्योंकि जो चीज जितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अब आप बोलोगे सर कोर्स तो फटाफट करना है, ऐसे तो कैसे काम चलेगा, सातवां सेशन चल रहा है, नहीं ऐसे ही काम चलेगा, करना है तो ढंग से ही करना है, और ढंग से करने के लिए ये मैं कोशिश करूंगा, I try my level best कि आने वाले दिनों में मेरा कोई भी सेशन, कोई भी सेशन एक घंटे से कम का नहीं हो, बल्कि एक घंटा, सवा घंटा, डेढ़ घंटा हो। सेशंस की लेंथ बढ़ाने की मैं कोशिश करता हूं, I try मेरे लेवल पर, ताकि एक एक दिन में हम काम ज्यादा कर सके, बट कंटेंट तो जितने चाहिए वो चाहिए ही चाहिए, उससे कम में काम चलेगा नहीं। इधर देखना जरा, ये एक छोटी सी बात जरा समझना, अटेंशन देना सारे के सारे बच्चे। देखो अगर मैं बात करूं आपसे तो ये आपने अभी कहा था कि ये circumcentre है, बिल्कुल circumcentre है, और ये ए है, ये बी है और ये सी है, और ये जो आपने कहा था ये सरकम रेडियस है, ये भी सरकम रेडियस है, और अगर हम बात करें इसको मिलाएंगे तो ये भी सरकम रेडियस है। अच्छा मुझे एक बात बताइए, सरकम रेडियस है तो इस ये तो सेंटर हो गया ना भाई, ये रेडियस, ये रेडियस, ये रेडियस, तो सेंटर हो गया। तो तीन पॉइंट मुझे मिल गए circle के, एक तो पॉइंट ए मिल गया, एक पॉइंट बी मिल गया और एक पॉइंट सी मिल गया। और आपको पता है तीन पॉइंट मिल गए तो इसको घुमा करके मैं circle बना सकता हूं। सिखाना क्या चाहता हूं वो ध्यान देने की जरूरत है। देखिए जरा, अगर मैं इसको मिलाने की कोशिश करूं इस तरह से, ये ए बी सी और आगे तक लेकर जाऊं, मैं इसको अगर आगे तक लेकर जाऊं तो मैं एक circle का निर्माण कर सकता हूं। जरा ध्यान दीजिए, अटेंशन दीजिएगा सारे के सारे बच्चे। इसमें खास बात क्या दिख रही है आपको? खास बात आपको दिख रही है कि जो एसी है, एसी, अटेंशन दो, ये जो एसी है, एसी, ये इस circle का डायमीटर है, ये circle का क्या बताइए, डायमीटर है। अब मैं जब circle पढ़ेंगे तो डिटेल में बात कर लेंगे, थोड़ी सी बात अभी करना जरूरी है वरना कहीं ना कहीं काम अटक जाएगा। क्यों 90 डिग्री होता है उसके बारे में बात करते हैं और इसका उल्टा वर्जन भी पढ़ते हैं। उल्टा वर्जन क्या मैं बताता हूं, जरा बोर्ड पे देखो। देखो अगर कोई भी अर्धवृत्त है, सेमी circle है, सेमी circle है, अगर अर्धवृत्त है तो आप ये हमेशा ध्यान रखिएगा, आप कोई भी, ये ए है ये बी है, यहां पर इसके सेगमेंट पर कोई भी एंगल बना लीजिए, कहीं पर भी, इधर ले आओ, इधर ले आओ, इधर ले आओ, ये हमेशा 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 क्या बनेगा बताइए, ये हमेशा 90 डिग्री बनेगा। क्या बनेगा? 90 डिग्री। इसको दो तरह से हम प्रूफ कर सकते हैं। पहला जरा ध्यान दीजिएगा, क्या ये अगर circle है, मैंने हाफ circle बनाया है, मैंने सेमी circle बनाया है, अगर ये सेमी circle है, अगर ये सेमी circle है तो फिर ये सेमी circle का सेंटर हुआ, सेंटर हुआ तो ये साफ साफ आपको नजर आ रहा है कि 180 डिग्री है। अगर ये 180 डिग्री है और आपको बहुत अच्छे से पता है कि सेंटर पर अगर 180 डिग्री बनेगा तो इसके मेजर सेगमेंट पे 90 डिग्री बनना चाहिए, तो ये 90 डिग्री होगा ही होगा, इसमें कोई डाउट नहीं। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? Are you getting my point? बहुत आसानी से यहां समझ में आता है। अब देखिए अगर मैं बात करूं यहां पर, तो ये जो राइट एंगल triangle मैंने दिखाया, ये पीछे, ये भी, ये भी सेमी circle में ही बना हुआ है। ये भी किसमें बना है बताइए? सेमी circle में ही बना हुआ है। तो राइट एंगल triangle की कभी भी बात होगी तो हमेशा याद रखिएगा कि वो सेमी circle में ही बना रहेगा इस तरह से। अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात समझाने की, वो क्या है उस पर आप ध्यान दीजिएगा, सब लोग अटेंशन दीजिएगा। देखो आप कोई सब एक circle ले लो, देखो एक बार मुझे एक बात बताइए, ये एक circle है, ठीक बात है, ये जो यहां है, ये जो मेरे पास ए, ए बी है, यहां पर, यहां पर ये ए बी बन गया क्योंकि मैंने ए बी नीचे ले लिया, और यहां पर ये ए सी, ए सी का मिड पॉइंट मैंने क्या बनाया, ए सी का मिड पॉइंट मैंने बनाया इसका circumcentre. यहां पर ये ए बी का मिड पॉइंट जो है वो circumcentre है, वो क्या है बताइए, circumcentre है। अब जरा देखो, अगर मैं इसको मिलाता हूं यहां पर, अगर मैं इसको मिलाता हूं यहां पर, तो मुझे एक बात बताइए, सारे के सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा, ये एक circle है, हाफ circle है, सेमी circle है, कोई बात नहीं। किसी भी circle की सरकमफ्रेंस से, किसी भी circle की सरकमफ्रेंस से अगर हम सेंटर को मिलाते हैं तो वो उसकी रेडियस होती है, होती है कि नहीं होती? चूंकि हम बाहर बना रहे हैं इसलिए इसको सरकम रेडियस बोल देते हैं, है तो रेडियस ही भाई। अब जरा देखो, ये इसके सरकमफ्रेंस है, इसको ये टच कर रहा है यहां पर सेंटर, तो ये बराबर होनी चाहिए किसके, इसके, क्योंकि ये भी तो सरकमफ्रेंस सेंटर को टच कर रहा है और ये भी सरकमफ्रेंस सेंटर को टच कर रहा है। क्या मेरी बात को आप समझ पा रहे हैं? अब एक बात जरा ध्यान दीजिएगा, बहुत बहुत और बहुत ही ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। देखिए अगर ये दोनों, अगर ये दोनों साइड्स बराबर हैं, अगर ये दोनों साइड्स बराबर हैं तो आपको मालूम है कि अगर ये x है तो ये भी x होना चाहिए, और अगर ये दोनों साइड्स बराबर है, आइसोसेलेस triangle है, तो अगर ये y है तो ये भी क्या होना चाहिए बताइए, y होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? Are you getting my point? तो अगर यहां पर हम गौर करें, सब लोग ध्यान दीजिएगा कि ये x है तो ये भी x है, ये y है तो ये भी y है। अब यहां पर बात ये हो पा रही है कि भाई ये जो कुल मिलाकर के जो आधा मामला है, ये जो आधा है, भाई देखो अभी तक मैं बात करूंगा ए बी सी, यहां पर बात कर लें ए बी सी, तो ये ए बी सी मिलकर तीनों एंगल, एंगल ए क्या है, एक्स है, एंगल बी क्या है, वाई है, एंगल सी क्या है, एक्स और वाई दोनों है, बिल्कुल है, और ये सब मिलकर क्या है, 180 डिग्री है। भाई ऐसा ही तो है ना, तो किसी भी triangle के तीनों angles का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। इसका मतलब x भी दो बार है, y भी दो बार है, इसका मतलब x प्लस वाई कितना होगा, आधा हो जाएगा भाई, 90 डिग्री हो जाएगा। इसका मतलब ये पक्की बात है कि ये वाली जो एंगल है यहां पर ये निश्चित रूप से क्या है बताइए, ये 90 डिग्री है। क्या मेरी बात को आप समझ पा रहे हैं? तो it is very very and very important point. एक बात और करना चाहूंगा मैं राइट एंगल के बारे में, वो ये मैं करना चाहता हूं, वो क्या, देखिए ये जो अगर हम इसको नाम दें, ये हमारा ओ पॉइंट है, ये जो ओसी है, ओसी, ये ओसी यहां पर मीडियन का काम करती है। अपन आगे सेंट्रोइड पढ़ेंगे तो मीडियन की बात करेंगे। वर्टेक्स से, वर्टेक्स से सामने वाली साइड को अगर दो बराबर भागों में बांटा जाए तो वही मीडियन है। तो वर्टेक्स सी से सामने वाली साइड ए बी को दो बराबर भागों में बांटा जा रहा है, ये बिल्कुल बराबर बराबर भागों में बांटा जा रहा है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये ओसी जो है वो सरकम रेडियस भी है <coughs> और यही ओसी क्या है बताइए, ये मीडियन भी है। और आपको मैंने जैसा समझाने की कोशिश की कि इस मामले में यहां पर जो आपकी सरकम रेडियस है, कौन से मामले में, राइट एंगल triangle में, वो हमेशा हमेशा और हमेशा हाइपोटेनियस का क्या होगी, आधा होगी। अब हम आगे चलेंगे इक्विलेटरल triangle पर, उससे पहले एक मिनट जरा इसको जल्दी से रिकैप कर लीजिएगा मेरे साथ। मैंने ये आपको बताने की कोशिश की, हाइपोटेनियस के बिल्कुल मिड पॉइंट पर मिलती है, और ये जो मिलती है यही मैंने कहा ये सरकम रेडियस है, और मैंने इस फॉर्मूले से भी आपको बताने की कोशिश की कि ये जो आपके सरकम रेडियस है ये हाइपोटेनियस का क्या होगा, आधा होगा। और ये जो ओबी यहां पर है, मैंने वहां नाम ए इधर से कर दिया, कोई बात नहीं, ये हमारी मीडियन भी बनती है। क्या बनती है, मीडियन बनती है। इसके माध्यम से मैंने ये समझाने की कोशिश की, क्या समझाने की कोशिश की कि जो सेमी circle है, सेमी circle के अंदर, सेमी circle के अंदर अगर हम एक triangle का निर्माण करते हैं तो वो हमेशा कौन सा triangle होता है? राइट एंगल triangle होता है। क्यों होता है? उसको साबित करने के लिए हमने इसकी बातचीत की कि हमने इसको यहाँ मिलाया। मैंने आपसे कहा चूँकि मिलाया तो ये चूँकि ये बिल्कुल इसका मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है और ये सेमी circle है। circle की सरकमफ्रेंस परिधि से उसके केंद्र पर जहाँ जो लाइन मिलाएगी वो रेडियस से होनी चाहिए, और रेडियस एक circle की एक ही होती है, तो जितने भी मिला लो सारे बराबर होंगे। तो इस सेंटर को बी से मिलाया, इस सेंटर को सी से मिलाया और ए से मिलाया, और ए सी बी ये तीनों की तीनों सरकमफ्रेंसेस को टच कर रहे हैं, तो फिर ये तीनों सरकम रेडियस है जो बराबर है। अगर ये दोनों बराबर है तो ये दोनों एंगल बराबर है, अगर ये दोनों बराबर है तो ये दोनों एंगल बराबर है। अब ये तो triangle है जो सब मिलाकर 180 बनेगा, तो दो बार एक्स और दो बार वाई मिलाकर 180 है, तो एक बार एक्स और एक बार वाई मिलाकर कितना होगा? 90 डिग्री होगा। क्या मेरी बात को आप समझ पा रहे हैं? तो यहाँ पर इस तरह की बात है। मैं एक बात आपको और कहना चाहता हूँ, वो मैं ये कहना चाहता हूँ कि कभी मान लीजिए, देखो उल्टी चीज क्या हो सकती है, आपको कभी ऐसी स्थिति पता है, आपको कभी ऐसी स्थिति पता है कि circle नहीं दिया, केवल ये बात दी है इतनी सी, और आपको जैसे इतना सा इसने दिया यहाँ पर, और आपको सिर्फ ये कहा गया, सिर्फ आपको ये कहा गया, ध्यान से सुनना मैं जो कहना चाहता हूँ, आपको ये कहा गया कि हाइपोटेनियस के ये जो दोनों हिस्से हैं, यानी कि ये पॉइंट बिल्कुल मिड में है हाइपोटेनियस के, और ये तीनों कौन-कौन से, ये पहला हिस्सा, ये दूसरा और ये तीसरा, ये तीनों बराबर हैं। अगर ये तीनों बराबर हैं तो निश्चित रूप से अगर ऐसा कहा जा रहा है तो वो कुछ और नहीं बल्कि क्या है बताइए, वो राइट एंगल triangle निश्चित रूप से है। इसी तरह हम लोग बात करते हैं अभी इक्विलेटरल triangle में इसकी पोजीशनिंग को लेकर, क्योंकि वो भी बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। जरा ध्यान दीजिएगा, इक्विलेटरल triangle, हालाँकि मैं आपसे ये उम्मीद करूँगा कि जब मैंने आपको इनसेंटर बताया था तब मैंने आपको इसके बारे में ज्यादातर बातें कर ली थी, आधा घंटा डिस्कस किया था, तो 80% मैं काम उसमें करा चुका हूँ। जब मैंने इन रेडियस बताया आपको, वहीं सरकम रेडियस की बात कर ली थी। अब हम केवल 20% काम करेंगे, इसीलिए पहले उसको देखना जरूरी है आपके लिए। इधर देखिए, ये अगर इक्विलेटरल triangle है तो ये 60 डिग्री, ये भी 60 डिग्री और ये भी 60 डिग्री, मतलब ये इसका आपको पता है, मैंने वहाँ पर बताया आपको जो इन रेडियस है ये ए अपॉन टू रूट थ्री होती है। क्यों होती है ये मैंने आपको अच्छे से साबित करके बता रखा है। और सरकम रेडियस के लिए मैंने आपको बताया, आज भी बताया, कल भी बताया था कि A upon, A upon two sine A, A upon two sine A, अगर साइड ए पता है तो बी पता है तो बी कर लो, सी पता है तो सी कर लो। यानी कि आपको कोई एक साइड मालूम है और उस साइड के सामने का अगर एंगल पता है तो सीधा सीधा आप सरकम रेडियस निकाल सकते हो, कोई डाउट नहीं है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, अगर मैं यहां बात करूं तो तीनों साइड्स बराबर हैं। अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये क्या है बताइए, ए के सामने ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, और तीनों ही 60 60 है। अब जरा ध्यान दीजिएगा क्योंकि साइन 60 तो सब में बराबर आएगा तो कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। अगर मैं यहां बात करूं ए, भाई साइड का नाम तो ए ही है ना, ये रही ए, इसके सामने का एंगल कितना है 60 डिग्री, तो 2 साइन 60 डिग्री, और आप जानते हैं साइन 60 डिग्री होता है रूट थ्री बाई टू, तो मैं यहां बात करूंगा A upon two multiply root three by two, ये टू से टू काट दीजिए, और A upon root three, A upon root three, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, ये आपको क्या मिल गया बताइए, ये आपको रेडियस कौन सी, सरकम रेडियस। अब जरा आप गौर कीजिएगा, जो आपकी इन रेडियस है, आप इन रेडियस जो देख रहे हैं वो A upon two root three है, और ये, ये ए अपॉन रूट थ्री है, यानी इसका और आधा करूं तो ये मिलेगी, यानी कि सरकम रेडियस का आधा करूंगा तो दो से डिवाइड करना पड़ेगा, तब जाकर इन रेडियस मिलेगी। तो इससे यह साबित होता है, समझने की बात है कि आपकी जो रेडियस है और इन रेडियस है, इन दोनों में दो अनुपात एक का संबंध है। और ध्यान से मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, अगर इस वर्टेक्स ए से ढंग से समझने की कोशिश कीजिए, अपन अगले पेज पर बना लेते हैं क्योंकि कुछ बातें बतानी है, यहां स्पेस इतना मिल नहीं पाएगा। जरा बोर्ड पे देखिएगा बहुत ही जल्दी से, ए बी सी, अगर मैं यहां बात करूं, ये 60 है मेरे पास में, ये भी 60 है और ये भी 60 है, क्योंकि ये इक्विलेटरल triangle है। वर्टेक्स ए से मैं एक सीधा एल्टीट्यूड डालता हूं नीचे, एक परपेंडिकुलर डालता हूं नीचे, जरा ध्यान दीजिएगा। <clears throat> हमेशा क्या होगा, ये इस साइड बीसी को दो बराबर भागों में बांटेगा निश्चित रूप से, और ये बराबर भागों में बांटेगा, ये मान के चलिए ये मीडियन का काम करेगा। और ये सारी बातें मैंने साबित कर रखी है आपको इन सेंटर सिखाते वक्त, क्योंकि वहां हमारी बारीकी से बात हो गई। और मैंने आपको कहा भी था कि इक्विलेटरल triangle इस लिहाज से सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि चारों सेंटर्स अगर कहीं एक ही जगह पर मिलते हैं तो वो केवल और केवल और केवल इक्विलेटरल triangle में ही मिलते हैं। अब एक बात बताओ मेरे को, अगर मैं बात करूं, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, अगर यहां पर, यहां पर ये ए डी, इसका नाम डी रखते हैं अपन, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, अगर ये बी सी को दो बराबर भागों में बांटता है, ये एंगल कितना है 90 डिग्री है, ये एंगल कितना है 90 डिग्री है, ये एंगल कितना है, ये भी 90 डिग्री है। अगर ये 90 है, ये 90 है, ये 60 है, तो फिर ये 30 बनेगा, ये कितना बनेगा 30 बनेगा, ये कितना बनेगा 30 बनेगा। मैं आपको फिर कह रहा हूं, मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रहा क्योंकि इन सेंटर के वक्त मैं सारी बातें बता चुका हूं। अब आप ध्यान दीजिएगा, अगर ये 90 है, ये 60 है, ये 90 है, ये 60 है, तो ये 30 30 है, यानी कि ये जो एडी निकल कर आया, ये जो एडी निकल कर आया, ये एंगल बाइसेक्टर भी साबित होता है, ये एंगल बाइसेक्टर भी साबित होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और मैं बात करूँगा कहीं ना कहीं इस जगह पर, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, ये मुझे वो सेंटर मिलने वाला, कहीं अंदाजन अंदाजन जो मेरा इन सेंटर भी होगा, मेरा circumcentre भी होगा, मेरा अगर मैं बात करूँ सेंट्रोइड भी होगा, और मैं बात करूँ आपसे ऑर्थो सेंटर भी होगा, सारे के सारे सेंटर्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। ये जो ओ से लेकर ए वर्टेक्स, यहाँ ये दूरी है, ये मेरी सरकम रेडियस होगी, चाहे आप ओ बी को मिला लीजिए, चाहे आप ओ सी को मिला लीजिए, ये सरकम रेडियस होगी, और ये जो है वो इन रेडियस होगी, और ये भी इन रेडियस होगी, और ये भी इन रेडियस होगी, जो हम पहले बातचीत कर चुके हैं बहुत अच्छे से। तो आप एक बात और कह सकते हैं, एडी जो है वो यहाँ पर क्या है बताइए, वो हाइट का काम कर रही है। क्या बताइए, हाइट का। तो हाइट का अगर मैं तिहाई भाग करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है बताइए, इन रेडियस मिलता है। और इसी हाइट, इसी हाइट का अगर मैं दो तिहाई भाग करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है, सरकम रेडियस मिलता है। और मैं आपको अभी बता ही चुका कि सरकम रेडियस और इन रेडियस हमेशा दुगने और आधे का रिलेशन रखती है। सरकम रेडियस इन रेडियस से डबल होगी। तो यह भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक और देख लेते हैं, फिर क्वेश्चंस पे आता हूँ। अब मैंने आपको अक्यूट एंगल triangle बता दिया, राइट एंगल भी बता दिया, इक्विलेटरल बता दिया, <clears throat> एक ऑब्ट्यूस और बात कर लेते हैं। 90 डिग्री से ज्यादा हो तो कैसे काम चलेगा, जरा बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा सारे के सारे बच्चे। अगर मान लीजिए कुछ ऐसी बात है ए बी सी, और मैं अगर इस ऑब्ट्यूस एंगल triangle का अगर मान लीजिए मैं बात करूँ कि यहाँ पर भी circumcentre की बात करूँ तो तीनों साइड्स का मुझे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर चाहिए। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले मैं बी सी की बात करता हूँ, तो कहीं ना कहीं सेंटर से मैं इसको दो भागों में बांटता हूँ कुछ इस तरह से, और मैंने यहाँ बनाने की कोशिश की, ये मैंने बनाया इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है। यहाँ मैंने बनाने की कोशिश की कि यहाँ भी कहीं इसको बीच में से लेने की कोशिश करूँ, तो ये मैंने बनाने की कोशिश की कहीं ना कहीं इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। इसी तरह से ये जो भाई ए बी को बना दिया, ये रहा, बीसी का भी बना दिया, अब मैं एसी का भी बनाऊँ तो कहीं ना कहीं यहाँ से ही निकल कर आएगा कुछ इस तरह से कि यहाँ पर ये, ये जो निकल कर आया, ये इसका क्या निकल कर आया, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, और ये तीनों जहाँ मिलेंगे ये कहलाएगा इसका क्या बताइए, circumcentre. तो याद रखिएगा ऑब्ट्यूस एंगल triangle में हमेशा, ऑब्ट्यूस एंगल triangle में हमेशा circumcentre triangle के बाहर बनता है, जबकि एक्यूट एंगल triangle में हमेशा अंदर बनता है, जबकि राइट एंगल triangle में हमेशा हाइपोटेनियस पर बनता है, जो इसके हाइपोटेनियस को दो बराबर भागों में बांटता भी है। और अगर हम इक्विलेटरल triangle की बात करें तो वो भी अंदर ही बनता है, लेकिन सरकम रेडियस और इन रेडियस का रिलेशन दो अनुपात एक में रहता है। अब जरा हम बातचीत करते हैं कुछ ऐसे प्रश्न जो आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन से, जरा देखिएगा। प्रश्न सत्रह तक मैं करा चुका हूं, अठारह से शुरू करते हैं। अभी आज की डेट में आपको एक पीडीएफ मिल जाएगी। अब से पहले जो हाइट एंड डिस्टेंस और आपका trigonometry और बाकी सब कुछ है उसकी सबकी पीडीएफ ऑलरेडी Devotion के टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है। अब इसका भी जो आज जितने क्वेश्चन जहां तक हो पाएंगे तो क्वेश्चन नंबर एक से लेकर यहां तक की पीडीएफ आपको आज की डेट में आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। इस क्वेश्चन पे आइएगा जरा, ssc cgl mains दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस मेंस में पूछा गया प्रश्न है। क्या प्रश्न है जरा बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा। इन क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी, आप कहेंगे सर क्वाड्रिलेटरल तो आपने पढ़ाया ही नहीं। अरे भाई कोई बात नहीं, आगे तो पढ़ो क्या लिखा हुआ है। The bisectors of angle A and B meet at O, और कुछ angles की जानकारी दी है। अरे भाई कोई बात नहीं, मैं अभी आपको उतना ही करवा रहा हूं जितना मैंने आपको पढ़ाया है। तो मैंने आपको एंगल बाइसेक्टर तो पढ़ाया है ना, मैंने आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर तो पढ़ाया है ना, तो उनको लेकर हम बात करते हैं। कुछ आज पांच सात अच्छे क्वेश्चंस करने की कोशिश करते हैं। जरा देखिए, क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी बनाते हैं तो ये क्वाड्रिलेटरल मैंने आपके सामने बनाया, बोर्ड पर ध्यान दीजिएगा एबीसीडी। मैं आपको एक सलाह देना चाहता हूं मेरी तरफ से। देखो, the bisectors of angle A and B meet at O. मैं आपको बताऊं, देखो मैं अपने अनुभव से आपको फायदा देने की कोशिश कर रहा हूं। जनरली क्या करते हैं बच्चे, ए बी सी डी यूं ही बनाते हैं और कुछ भी नाम रख लो वर्टेक्सेस के। आप ए को यहां से शुरू करो ना, यहां से करो, कहीं से शुरू करो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन, लेकिन मेरी ओपिनियन ये कहती है कि जो वर्टेक्सेस के, सॉरी, जिन angles के बाइसेक्टर हैं, अगर वो हम नीचे करें तो हमें ज्यादा फायदा मिलेगा, क्योंकि वो देखना ज्यादा आसान होता है रादर देन यूं देखने के। अरे फर्क तो कुछ नहीं पड़ेगा, आंसर एक जैसा आएगा, लेकिन जो हमारी आदत पड़ी हुई है वो फायदेमंद है। तो मैं क्या कहूंगा, ए और बी का एंगल बाइसेक्टर चाहिए, तो ए यहां रख लेता हूं, बी यहां रख लेता हूं, क्या फर्क पड़ता है। सी और डी, ये रही बात खत्म करें। ए और बी का एंगल बाइसेक्टर ओ पर मिलता है, ठीक है, तो ए का एंगल बाइसेक्टर और बी का एंगल बाइसेक्टर इस ओ पर मिलता है। आपको पता है अगर ए का ये एंगल बाइसेक्टर है तो ये एंगल को दो बराबर भागों में बांटता है, मैंने एक्स एक्स लिख दिया। अगर ये बी को बांटता है तो ये दो बराबर भागों में बांटता है, क्योंकि एंगल बाइसेक्टर का काम यही होता है। आगे क्या कहा, ए ओ बी 64 डिग्री है, ए ओ बी 64 डिग्री है, यानी कि ये जो है वो 64 डिग्री है, चौसठ डिग्री है। पूछा क्या है जरा देखिएगा, C plus D equal to, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और मैं पहले टारगेट में वही लेता हूं कि एग्जाम्स में जो क्वेश्चन आए हुए हैं पहले मैं उन पर फोकस करता हूं। सी और डी का टोटल चाहिए, इसका टोटल चाहिए कि ये सी और डी मिलकर कितना होना चाहिए। अब जरा एक बार मेरे साथ समझने की कोशिश कीजिए, मुझे एक बात बताइए, क्या इस क्वाड्रिलेटरल के तीनों सॉरी चारों क्वाड्रिलेटरल है, इतनी देर से triangle पढ़ रहे हैं तो तीनों तीनों निकल रहा है। क्वाड्रिलेटरल के चारों जो एंगल से उनका सम 360 डिग्री होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? बिल्कुल। और जो triangle है उसका 180 होना चाहिए। मुझे आप इतनी जानकारी दे दीजिए कि अगर इस ए ओ बी triangle, एक बार वर्बली चलो मेरे साथ, ए ओ बी triangle की बात करूं तो इसका मतलब क्या है? Angle x plus angle y plus 64 बराबर 180 डिग्री। तो एंगल x प्लस वाई बराबर 180 माइनस 64 और 180 में से अगर आप 64 घटाएंगे तो आपको 116 मिलेगा। 180 में से 64 घटाएंगे तो 116 मिलेगा, तो x और y की वैल्यू 116 हो गई। लेकिन ये तो x के साथ x है मिलाकर a और ये भी y के साथ y, तो x और y मिलाकर 116 है, तो ये पूरा 2x और 2y मिलाकर 232 होना चाहिए। और 232 जो टोटल है वो 232, जरा ध्यान दीजिएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ये 64 है मेरे पास में, ये तीनों मिलाकर 180 है, तो 64 को अगर मैं घटाऊंगा तो 116 बच रहा है। 116 का मतलब क्या है? X और Y मिलाकर 116 है, तो दोनों मिलाकर कितना हुआ? 232। अब 232 तो ये A और B का टोटल हो गया, और A B C D का टोटल होता है 360, तो 360 में से अगर मैं 232 घटाऊंगा तो मुझे 128 मिलेगा, 128। Option number B is the right answer. क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? ये आपको सिखाने के लिए मैंने इतना सा बनाया, वरना इतना बनाने की भी जरूरत नहीं है। बहुत आसान प्रश्न है, जल्दी से देखिएगा मैं क्या समझा रहा था। X प्लस वाई प्लस चौसठ डिग्री ये मिलाकर 180 डिग्री आता है, बिल्कुल आता है। तो इससे मुझे मालूम चला x प्लस वाई 180 माइनस चौसठ 116 डिग्री है। लेकिन एंगल A और angle B, angle A plus angle B की बात करूंगा मैं तो वो क्या है? X plus x 2x भी है और 2y भी है। जब x प्लस वाई 116 है तो 2x प्लस 2y कितना होगा? 232 डिग्री। तो आपको यह पता चल गया कि A और B का टोटल 232 है। आपको पता है, यही बात कर लेते हैं, A B C D चारों मिलाकर 360 है। A B angle A, angle B, angle C और एंगल D ये मिलाकर 360 है। और आपको यह पता है कि A और B मिलाकर के 232 है, तो एंगल C और एंगल D मिलाकर कितना आएगा? इस 360 में से आप 232 घटा दीजिए तो आपको क्या मिलेगा? 128 डिग्री। ऑप्शन नंबर बी। क्या मेरी बात को आप समझ पा रहे हैं? यह प्रश्न आपके cgl मेंस में पूछा हुआ प्रश्न है, आप उस पर जाइए। अभी अपन सारी चीजें करेंगे आगे लेटर ऑन, अभी तो शुरुआत है ये, अभी पहले थोड़ा धीरे धीरे चलने दो ताकि आपका कॉन्फिडेंस भी बने। फिर मैं आपके सामने कठिन से कठिन सवाल लाने वाला हूं। मेरा टारगेट होगा टफ से टफ करवाना, ताकि आसान तो आसानी से हो ही जाए, लेकिन फाउंडेशन तैयार करने के लिए पहले थोड़ा इजी लेना पड़ेगा, मॉडरेट लेना पड़ेगा, और मैं तो वही ले रहा हूं जो एग्जाम्स में आया हुआ है। चलिए तो अपन आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। triangle एबीसी में क्या बोल रहा है वो? O is the circumcentre. एक triangle एबीसी है, ABC अब इतनी देर से हम लोग बात कर रहे हैं circumcentre की, आप समझ पा रहे हैं कोई एक पॉइंट है ओ circumcentre है, कैसे बना वो आपको मालूम है ही। उसने आगे कहा बी ए सी 58 डिग्री है, बी ए सी यानी कि ये एंगल 58 डिग्री है, 58 डिग्री, बी सी ए 62 डिग्री है, बी सी ए ये 62 डिग्री है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि बचा हुआ हमारे पास निकल कर आ जाएगा। अगर मैं यहां बात करूं ये 120, तो ये 180 टोटल होता है, ये 60 डिग्री हो गया, क्योंकि अगर triangle के दो angles मालूम है तो तीसरा तो निकल ही जाएगा। आगे क्या पूछा जरा देखते हैं। What is the measure of OAC? OAC ये जो ओ है, ओ, इस OAC यानी मुझे इसको मिलाना पड़ेगा, ध्यान दीजिएगा सब लोग, अटेंशन दीजिएगा। ये ओ क्या है, what is this? ये हमारा circumcentre है और आपको मालूम है circumcentre से वर्टेक्सेस की दूरी बराबर बराबर होती है। अगर मैं यहां बात करूं तो ये जो दूरी है और ये जो दूरी है वो दोनों बराबर है और दोनों सरकम रेडियस है। अगर आपको मैं बात करूं ये 60 है तो सेंटर पे डबल होना चाहिए, यानी कि ये 120 डिग्री होना चाहिए। ये मैंने ढेरों सारी बातें आपसे पहले कर रखी हैं, पुराने सेशंस देखिए। अगर ये 60 है तो सेंटर पे डबल होना चाहिए और ये पता होता तो ये इसका आधा होना चाहिए था। अब एक बात बताइए मेरे को, पूछा क्या है OAC, यानी OAC इतना सा पार्ट, ये वाला OAC, ये एंगल चाहिए मुझे इतना सा, तो ये मुझे बताइए अगर ये दोनों साइड्स बराबर हैं तो ये दोनों एंगल भी बराबर होने चाहिए, तीनों का सम 180 होना चाहिए। ये वाला 120 है तो ये दोनों मिलाकर 60 बच गए, दोनों मिलाकर 60 बच गए और दोनों बराबर बराबर हैं तो 30 30 होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी दीजिएगा। That's very easy and good question, आसान है लेकिन अच्छा सवाल है, जरा ध्यान दीजिएगा। मैंने क्या कहा, ओ इसने खुद ने कह दिया circumcentre है और हम जानते हैं circumcentre है तो वर्टेक्स से दूरी बराबर होगी, तो ओ ए, ओ बी और ओ सी तीनों बराबर है, लेकिन मैंने इसको मिलाया नहीं क्योंकि आगे जो बोला इसने ये 58 जानकारी दी थी, 62 जानकारी दी थी, ये 60 हमने निकाल लिया। अब इसको चूंकि इस ओ ए सी से मतलब है तो फिर मैंने इसको मिलाया ओ को ए से और सी से, तो अगर ये 60 है तो फिर सेंटर पे डबल होगा, ये 120 है। और आपको मालूम है कि triangle ए ओ सी मिलाकर 180 है और ये 120 है और ये दोनों साइड्स बराबर हैं, तो आइसोसेलेस triangle है, दोनों angles बराबर होने चाहिए। तो ये 120 है तो दोनों मिलाकर के कितने बचे 60, और 60 अगर दोनों मिलाकर बचे तो दोनों बराबर बराबर है तो दोनों को आधा आधा कर दीजिए, 30 30। अगले पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 0।
cgl मेंस 2019 का आया हुआ प्रश्न है। triangle एबीसी में एबी और एसी भुजाएं पी और क्यू तक बढ़ाई जाती हैं। तो ये देखिए triangle एबीसी, ये रहा ए, ये रहा बी, ये रहा सी। एबी और एसी कहां तक करता है? पी और क्यू तक बढ़ाता है। तो एबी को पी तक बढ़ाओ, एसी को क्यू तक बढ़ाओ। सवाल को पढ़ते हुए ही समझ जाना चाहिए कि क्या पूछता है वो ऐसे सवालों में। बढ़ाएगा तो क्या आपको पता होना चाहिए। इसने कहा सीबीपी, सीबीपी और बीसीक्यू, बीसीक्यू के द्विभाजक आर पर मिलते हैं, यानी कि एंगल बाइसेक्टर, यानी कि सीबीपी और क्या यहां पर बीसीक्यू के एंगल बाइसेक्टर, तो इसके एंगल बाइसेक्टर दोनों कहां मिलते हैं बताइए, किस पर मिलते हैं? आर पर मिलते हैं। अगर ए का जो मान है वो 44 डिग्री है, ए 44 डिग्री है, तो हाफ ऑफ बीआरसी, बीआरसी ये बीआरसी निकाल दो, हाफ तो कर ही लेंगे। तो ये आपको मैं सिखा चुका हूं पहले ही अच्छे से, इन सेंटर के वक्त एंगल बाइसेक्टर के सात पॉइंट्स बताए थे, सातों में एक पॉइंट ये भी था, है कि नहीं। अब यहां पर हम क्या करते हैं, 90 डिग्री अगर ये होता तो हम क्या करते, 90 डिग्री प्लस ऊपर वाले का आधा। यहां हम क्या करते हैं बताइए, 90 डिग्री प्लस माइनस सॉरी ऊपर वाले का आधा, तो 90 माइनस 22 करूंगा तो 68 आएगा, क्योंकि 90 डिग्री माइनस 44 का आधा यानी कि 90 में से 22 घटाइए, और 22 घटाएंगे तो क्या आएगा बताइए, 68 डिग्री। लेकिन 68 आंसर नहीं है, उसको इस बीआरसी नहीं, बीआरसी का भी आधा चाहिए, तो 68 का आधा कितना होगा, 34। Option number A is the right answer. 21 पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 देखो जरा, इसने एबीसी में बी का द्विभाजक, the bisector of B in ABC meets AC at D. जरा ध्यान दीजिएगा, आप पहले एबीसी की बात करें, ये रहा एबीसी और इसने एक एंगल को केवल बाइसेक्ट कराया, किसको, the bisector of angle B in ABC meets AC at D. तो बी एंगल ये रहा, इसका बाइसेक्टर जो है वो एसी पर कहां मिलता है बताइए, पॉइंट डी पर मिलता है। ये कह रहा है मीट्स एसी एट डी, यानी कि ये एंगल बाइसेक्टर है, ये दोनों जो एंगल है बराबर बराबर है। अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स है। आगे क्या बोल रहा है जरा देखिए, उसने कहा एबी की लेंथ दी हुई है 10 सेंटीमीटर, एबी दे रखा है 10 सेंटीमीटर और बीसी दे रखा है 11 सेंटीमीटर और एसी पूरा दे रखा है आपका क्या बताइए 14 सेंटीमीटर। तो आपसे लेंथ पूछिए एडी की, ये वाली लेंथ पूछिए इतनी। ये थियरम मैंने आपको बता रखा है, बताइए मैंने आपको इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थियरम सिखा रखा है, और मैंने क्या सिखा रखा है आपको कि जिस अनुपात में ये दोनों साइड्स हैं उन्हीं दोनों अनुपात में ये इन दोनों को बांटेगा, और इसकी डिटेल्स मैंने इन सेंटर के अंदर आपको सारी बता रखी है बहुत ही बारीकी से। तो सीधा काम कर सकते हैं हम, ये एडी और सीडी ये दोनों किन अनुपातों में बटेंगे, 10 और 11। तो मुझे केवल क्या चाहिए, मुझे एडी वाला पार्ट चाहिए, तो 14 में से बांटना है मुझे, तो बांटना मुझे 14 में से किस अनुपात में, 10 अनुपात 11, ये वाला 10 ये वाला 11, तो ये 10 और 11 मिलाकर कितना है, 21। तो 10 मुझे इसको देना है 21 में से, तो 14 बटेगा किसमें, 10 बटा क्या बताइए 21 में, क्योंकि रेशो है टेन इज टू इलेवन, तो रेशो का टोटल 21 है, जबकि इसका हिस्सा 10 है। 10 आउट ऑफ 21, 7 से कैंसिल कीजिए 2 और 3, तो 20 बाई 3 सेंटीमीटर में सब कुछ चल रहा है, तो 20 बाई 3 सेंटीमीटर मुझे ऑप्शन नंबर डी नजर आ रहा है। बहुत आसान सा प्रश्न है ये, मैं ऑलरेडी आपको करा चुका हूं। मैं वही क्वेश्चंस करा रहा हूं जो थियरी मैंने अब तक आपको पढ़ाई है। धीरे धीरे क्वेश्चंस का लेवल अपन बढ़ाते चले जाएंगे। प्रश्न संख्या 22 पर आइएगा, देखिए क्या बोल रहा है। In quadrilateral ABCD angle C 72 D 28 bisector AB meet. ये मैंने ऐसा क्वेश्चन आपको कराया तो होमवर्क के लिए आपका cgl मेंस 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। वैसे ये cgl मेंस 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है, आप ध्यान दीजिएगा। ये प्रश्न आपके होमवर्क के लिए है, तो आप इसको होमवर्क के लिए नोट कर लीजिए। आप कमेंट करके बताएंगे मेरे को जरूर से इसका आंसर क्या आता है। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं हम लोग, 23 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in triangle ABC O is the circumcentre. तो सबसे पहले आप एक triangle बनाइए फटाफट से एबीसी। अभी अपन शुरुआत है, ये ज्यादा क्वेश्चंस नहीं हुए, धीरे धीरे अपन कोशिश करेंगे कि बिना ये ड्रॉ किए, बिना कुछ रिटर्न वर्क के काम होना चाहिए। तो धीरे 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 आप उसको प्रैक्टिस करेंगे तो मेंटली प्रिपेयर हो पाएंगे इसके लिए। देखो O is the circumcentre, इसने ए को बोला 52 डिग्री है, तो A 52 degree and bisector of angle OBC. अभी ओबीसी चाहिए तो फिर ओ बनाना पड़ेगा, चलो ओ बनाते हैं। यहां पर ओ क्या है भाई, ओ is what, ओ है इसका क्या, circumcentre. और आपको मालूम है बार बार कह रहा हूं, circumcentre मतलब इसके वर्टेक्स से दूरी बराबर है। अब इसको ओबीसी चाहिए, ओबीसी तो ये मेरे को बनाना पड़ेगा यहां पर OBC, OBC and bisector of angle OBC, OBC इसका बाइसेक्टर करना है तो बी को देखो, हमेशा ओबीसी का मतलब है बी को बाइसेक्ट करना है, एंड ओसीबी, ओसीबी तो सी को बाइसेक्ट करना है, इंटरसेक्ट एट आई, यानी कि इसने कहा ओबीसी को बाइसेक्ट करना है और ओसीबी को भी बाइसेक्ट करना है। तो इसको आप क्या करेंगे, एंगल बाइसेक्टर, और इसका भी एंगल बाइसेक्टर, और ये कहां मिलते हैं, आई पर मिलते हैं, आई पर मिलते हैं। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। ये जो आई है वो तो इनसेंटर है, आई है वो तो इनसेंटर है, क्यों? क्योंकि वो दोनों एंगल, ये इतनी सी बात हो रही है, triangle बी ओ सी की बात हो रही है, तो इसके अंदर तो हम क्या देख रहे हैं बताइए, इन सेंटर देख रहे हैं। जबकि triangle ए बी सी की अगर बात हो रही है तो हम क्या देख रहे हैं बताइए, circumcentre देख रहे हैं। ध्यान से मेरी बात को समझिए। पूछा क्या है उसने, बीआईसी पूछा है, बीआईसी ये कितना होना चाहिए, ये उसको जानकारी चाहिए। मुझे एक बात बताइए आप, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, अटेंशन दीजिएगा। अगर ये 52 है तो सेंटर पे डबल होना चाहिए circumcentre, आपको ये मैंने सिखा रखा है। अगर ये 52 है तो 104 होना चाहिए, तो ये क्या होना चाहिए, 104, 104 डिग्री होना चाहिए। अगर ये 52 तो 104 होना चाहिए। अच्छा एक बात बताइए, आपको अगर ये पूछा जा रहा है तो ये कितना होगा? अब आप भूल जाओ उसको, ए को, अब आप इसको याद रखो केवल कि ये वाली बात हो रही है बी ओ सी। अगर मैं इस triangle की बात करूं तो यहां पर ये इनसेंटर कैसे निकालते हैं अपन? इनसेंटर निकालते हैं हमेशा 90 डिग्री प्लस क्या बताइए, ऊपर अगर ये ए होता तो उसका आधा, अब ये ए नहीं बल्कि ओ है तो ओ का आधा करूंगा ना भाई, मेरे लिए तो triangle वर्टेक्स तो ओ बी सी हो गए, तो ओ कितना 104, 104 का आधा करना पड़ेगा, 104 का आधा कितना होता है 52, तो 90 में 52 जोड़िए 142, option number B is the right answer. बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, सारे बच्चे दोबारा ध्यान दीजिएगा। उसने एक triangle एबीसी बोला और उसने कहा ओ इसका circumcentre है, ठीक है। ए उसने 52 बोला तो हमें मालूम है circumcentre है, तो सेंटर पर इसको डबल बनाएगा, 104 है। यहां तक दिक्कत नहीं थी, आगे बहुत अच्छी बात बोली उसने, बोला ओबीसी, ये ओबीसी का एंगल बाइसेक्टर और ओसीबी का एंगल बाइसेक्टर ये आई पर मिलता है, और ये एंगल बाइसेक्टर आई पर मिलता है, उसको बीआईसी से मतलब है, ये कितना है उसको ये चाहिए। तो ये हम कैसे निकालते हैं, ये हमने इनसेंटर में पढ़ रखा है 90 डिग्री प्लस ये जो भी एंगल है इसका आधा, तो 90 प्लस ये, और ये सारी चीजें मैंने आपको यूं ही नहीं बताई है, सबको प्रूफ करके भी बता रखा है। मेहनत आपको करनी पड़ेगी, पुराने सेशंस देखने पड़ेंगे। मैं तो सिर्फ आपको ये गारंटी दे सकता हूं कि आप जो भी कंप्लीट कर लेंगे चैप्टर्स मेरे द्वारा, मेहनत करेंगे, नोट्स बनाएंगे, आप इन वीडियोस को बार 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 देखें तब तक जब तक आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो। बस कॉन्सेप्ट क्लियर हो, उसके बाद आपके जो नोट्स है ना वो आपके लिए सब कुछ है, उसी को रिवीजन करना है। अपने हैंड रिटन नोट से बढ़िया रिवीजन किसी चीज का होता ही नहीं है। कुछ बच्चे अगर ऐसा करते हैं ना कि भाई हम तो सिर्फ वीडियो को यूँ देख रहे हैं हाथ में हाथ रख के, तो लर्निंग कुछ ही नहीं होगी, आप अपना समय बर्बाद कर रहे हो। मैथमेटिक्स या कोई भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जितनी प्रैक्टिस की जाए उतना क्लियर होता है, उतना बढ़िया होता है। अपन गाड़ी चलाना घर में कोई ऐसे केवल स्टीयरिंग हाथ में लेकर कर सकते हैं क्या रोड पे निकलना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसके बिना काम नहीं होगा। दो क्वेश्चन और लूँगा आज के लास्ट, 24 और 25, ताकि 25 तक कंप्लीट करें। देखो क्या बोल रहा है, cgl मेंस का क्वेश्चन है। The sides PQ and PR of PQR are produced two points S and T. देखो triangle PQR की बात हो रही है, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है मेंस 2019 के अंदर। PQR ये रहा, उसने क्या कहा, the sides PQ and PR of triangle PQR are produced two points S and T. तो ये आगे तक जाती है S तक और ये आगे जाती है T तक। PQR की भुजाएँ PQ और PR क्रमशः S और T बिंदुओं को प्रोड्यूस करती है, S और T बिंदुओं तक जाती है। SQR, SQR आप समझ पा रहे हैं, और TRQ, TRQ के द्विभाजक यानी कि एंगल बाइसेक्टर U पर मिलते हैं। ये दोनों कहां मिलते हैं बताइए, U पर मिलते हैं। QUR, QUR कितना दे रखा है, 79, 11 कम है, ऊपर वाला 22 होगा, P 22 22, option number C. आप जरा ध्यान दीजिएगा सब लोग, आपको पता है ना ये कैसे आता है। अरे ये आपको सिखा रखा है ना, ये वाला जो भी है, ये वाला जो भी है, इससे ये वाला कैसे आता है, ये आता है हमेशा 90 डिग्री माइनस इसका आधा करने से। तो ये 90 डिग्री माइनस इसका आधा करने से आया, तो ये 90 और 79 में क्या फर्क है, 11। तो 11 आधा करने से आया तो ये 22 होना चाहिए ना। आप सोचकर देखो, ये 22 होगा तभी तो ऐसा होगा। 90 माइनस क्या किया कि 79 आया, 11, और 11 कैसे आया, इसका आधा करने से, यानी ये 11 का दुगना 22 होना चाहिए। अब जरा देखो मैं क्या कह रहा हूँ, 90 डिग्री माइनस ये एंगल P जो है इसका आधा करूँगा तब जाकर मेरे को 79 डिग्री मिलेगा। तो ये वाला जो पोर्शन है इसको उधर ले जाते हैं, 90 माइनस 79 क्या होगा, 11 डिग्री। 11 डिग्री क्या है, एंगल P का आधा, तो एंगल P क्या है, 11 का दुगना यानी कि 22 डिग्री। ऑप्शन नंबर सी। और आज का आखिरी प्रश्न क्वेश्चन नंबर 25 पर आते हैं। देखो जरा, ये भी मेंस 2019 का क्वेश्चन है। एक चतुर्भुज एबीसीडी में सी और डी के जो एंगल बाइसेक्टर है, इन्हें quadrilateral ABCD the bisectors of C and D. अब सुनो मेरी बात ध्यान से, इस बार जो बाइसेक्टर है वो सी और डी के हैं, तो यहां रखना मेरे लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। ए बी सी डी, क्यों मैंने आपको समझाया था ना, यहां बाइसेक्टर बनाते तो ज्यादा अच्छा रहेगा। तो सी और डी के एंगल बाइसेक्टर का मतलब है कि ये सी को बराबर भागों में बांटेंगे, डी को भी बराबर भागों में बांटेंगे। C and D meet at E, यानी ई पर मिलते हैं। 2019 मेंस का क्वेश्चन है। सीईडी, सीईडी 56 डिग्री है, ये वाला पार्ट 56 डिग्री है, ए 49 डिग्री है, ए ये वाला रहा, ये 49 डिग्री है। अगर मैं बात करूं ये एंगल है, ऐसा नहीं बनेगा मेरे से, गलती से यो बन गया, आप ध्यान दीजिएगा। क्वाड्रिलेटरल कैसे भी साइज का हो सकता है, मैंने जैसे बनाया उसमें तो आपको 90 डिग्री नजर आ रहा है, आप इस बनावट पर मत जाइएगा, ये तो सिखाने के लिए मैंने बनाया। ये बोल रहा है 49 डिग्री, इधर देखो आगे, then measure of angle B, ये वाला पार्ट उसको चाहिए वो कितना होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा, शेप पर मत जाइएगा, इसके आंकड़ों पर जाइए हमेशा। देखो एक बार वर्बली मेरे साथ कोशिश करके देखो, देखो अगर ये 56 है तो ये x plus Y plus छप्पन मिलाकर 180 होना चाहिए, तो ये x plus y कितना होना चाहिए, 180 माइनस 56, और 180 माइनस 56 मतलब 124, तो x plus y 124 है, तो ये 2x और 2y तो 124 का डबल 248। अब 248 है तो 248 तो ये दोनों मिलकर बन गया। अब 248 यहां पर और टोटल 360 होता है, तो 360 में से या तो 248 घटा लीजिए तो 112 बच जाएगा। अब 112 और उसमें से भी मैं बात करूं तो 49 आपका इधर निकल कर जा रहा है, तो 63 बच गया। तो option number C is the right answer. उम्मीद है मेरी बात को समझ पा रहे हैं। क्या बात हो रही है यहां पर, x plus y plus 56 degree, ये मिलाकर 180 डिग्री बनता है, बिल्कुल बनता है। तो x plus y कितना बनेगा भाई, 180 माइनस छप्पन यानी कि 124 डिग्री। लेकिन एंगल C और एंगल D ये मिलाकर मैं बात करूं तो ये तो 2x plus two y है, क्योंकि एंगल बाइसेक्टर है तो ये दुगना होना चाहिए, यानी कि 248 डिग्री। अब ये क्वाड्रिलेटरल के चारों जो angles है उनका सम तो कितना होता है, 360 डिग्री होता है। तो C plus D अगर 248 है तो चाहो तो A भी जोड़ दो, सीधा ही B निकल जाएगा। तो अगर मैं सीधी B निकालने की बात करूं तो कैसे निकालूं बताओ? आपको 360 में से क्या घटाना है, 360 में से आपको घटाना है 248, तो ये रहा और 49 ये रहा, 97 हो गया, यानी कि 297, 360 माइनस 297, तो आपको कितना डिफरेंस दिख रहा है, 63 डिग्री, वो आपको जो बच गया वो निकल कर आ गया। उम्मीद करता हूं सेशंस में मजा आ रहा है, मजा आ रहा है तो लाइक करने में कुछ नहीं जाता, आपको करना चाहिए ताकि चीजें और आगे से आगे अच्छी चलती रहे। आज तो मेरा मन ही नहीं कर रहा था क्लास लेने का, लेकिन फिर मैंने अपने आप को समझाया कि नहीं, कंटिन्यूटी नहीं तोड़नी चाहिए, क्लासेस लेना ठीक रहेगा ताकि जो बच्चे सीरियसली पढ़ रहे हैं कम से कम उनको तो फायदा मिलता रहे। मेरी शुभकामनाएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।